Aaj ki Charchaa में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Janab के नए व्लॉग की, जो उनका जो व्लॉग आने वाला था कि बहुत स्पेशल उनका गेस्ट आने वाला है, उस व्लॉग की बात करेंगे। और स्पेशल गेस्ट कौन है इसको पता तो पहले ही लग गया था। यानी Janab की टीम ही ऐसी है कि वो कहीं ना कहीं भंडाफोड़ कर देती है पहले से ही कि क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। तो इनकी जो फिजियोथेरेपिस्ट है उसने ऑलरेडी जो है Farah khan के साथ में एक फ़ोटो अपलोड कर दी थी, तो उससे पहले से ही सबको पता लग गया कि ये कौन आने वाला है, Farah khan आने वाली है। चलिए मिस्ट्री तो रिवील हो ही गई। बात करते हैं व्लॉग की। अब व्लॉग में देखो कितना मतलब ठंडे तरीके से, बहुत ही ठंडे तरीके से इन्होंने Farah khan का वहाँ पर Welcome किया। और ये Welcome ही नहीं बल्कि पूरा अरेंजमेंट ही इनका इतना ठंडा था कि मतलब वो क्या कहें। वैसे तो आप इतनी हाइप बना रहे थे कि Farah khan आने वाली है, Farah khan मतलब ये है कि बहुत स्पेशल गेस्ट आने वाला है, ऐसा कहा था। और वाकई में अगर माना जाए तो Farah khan का आना कोई अच्छ-, छोटी बात नहीं है, अच्छी बात है और बड़ी बात है। और Farah khan की भी तारीफ़ करेंगे, वो town down to the earth है, तो इसलिए वो इनके इंसिस्ट करने पर यहाँ पर आ भी गई। और इन मुझे पता है कि इन्होंने इतना इंसिस्ट किया होगा, उसको इतना इंसिस्ट किया होगा आने के लिए, क्योंकि कहीं ना कहीं उनको ये दिखाई दे रहा है कि Janab के पास काम नहीं है, तो अब काम चाहिए तो काम चाहिए तो लोगों के पास जाना पड़ेगा। इसीलिए शगुन के फैस उसमें भी गए थे, फिल्म के प्रीमियर में भी गए थे, और अब जो है Farah khan को इंसिस्ट करके इन्होंने अपने घर तक बुलाया। और जबकि Farah khan ये बता रही थी कि मीरा रोड के आसपास कहीं उसका जो शूट वगैरह चल रहा है, तो इसके लिए उसका आना जाना यहाँ पर रहता है, तो डेफिनेटली वो आई है यहाँ पर और इनके इंसिस्ट करने पे आई है। ये उसका पर्सनल वो नहीं था कि भाई मेरे को चलो वहाँ पे जाना है, वो लोग उन्होंने बुलाया है तो चलो मैं चलती हूँ, क्योंकि अगर ऐसा होता तो वो अपने बच्चों को या किसी ना किसी को घर के साथ में लेके आई होती, और तब ही होता कम्प्लीटली उसका ये, अ, जिसे कहते हैं ना कि भाई हाँ एक गेस्ट आया है और स्पेशल गेस्ट आया है और उससे हम भी ऑनर हुए हैं, तो ऐसा कुछ भी वहाँ पे दिखाई नहीं दिया। वो अपने ड्राइवर को लेके अकेले ही वहाँ तक आ गई। अब देखिए जब ये घर में आई तो उसने सलाम किया, सलाम करने के बाद में उसके हाथ में एक पैकेट था, जो मोस्टली जो लग रहा था वो जो खजूर होते हैं डेट्स का एक पैकेट था, जो वो बेसिकली अपने साथ में लेकर आई थी। जहाँ कुछ अखलाक जो होते हैं गेस्ट के होते हैं, तो वहाँ होस्ट के भी कुछ ना कुछ होते हैं, यानी दोनों तरफ से कुछ ना कुछ मर्यादाओं का पालन किया जाता है। तो उसमें से उसने तो देखो वो गेस्ट है तो उसने वो तो लेकर आई अपने साथ में, इनके लिए खाने के लिए कुछ चीज़ लेकर आई, लेकिन इनकी तरफ से कोई Welcome नोट वहाँ पे नहीं था। मे बी आप सबसे अच्छा क्या रहता, एक फूल का मतलब जो है फ्लावर्स का एक बुके आप ला के रख लेते और उसको Welcome के टाइम पे देते, तो लगता कि हाँ भाई अब ये तो है नहीं कि वो आए गेट पे अब आप माला लेके खड़े हो जाओ और उसके गले में माला डालें, तो ये भी अच्छा नहीं लगता। तो यहाँ पर यही हो सकता था जो सबसे अच्छा था। ऑप्शंस बहुत सारे थे, लेकिन सबसे अच्छा जो ऑप्शन था वो यही था कि एक बुके ला के रखा जाता और उसको Welcome के टाइम पे ही उसको वहाँ पर दे दिया जाता। तो ये तो बेसिकली होता Welcome. अब बात करते हैं बाकी की। देखो उसने आने के बाद में सिर्फ पापा को सलाम किया और बाकी लोगों को बस दूर से ही सलाम किया। और जो मैडम है, मैडम ज़रूर उसके आके गले लगी, सलाम किया मैडम ने आकर उनसे, और उसके अलावा और किसी का भी उनसे इस्तकबाल नहीं हुआ, या कहिए कि उनसे उनका मिलना नहीं हुआ, और किसी ने भी वार्म Welcome नहीं दिखाई। ऐसे लग रहे थे सारे के सारे कि जैसे सबको सांप सूंघ गया है, या फिर जनाब और मैडम ने पूरी तरीके से इनको इतना डरा दिया था कि अगर वो आएगी तो उसके साथ में चुपटना नहीं है, उससे उसके साथ में बैठना नहीं है, उससे दूरी बनाए रखनी है, बस दूर से ही सलाम करो, ये करो। तो इवन then मुझे तो बहुत ज़्यादा सलाम की आवाज़ भी नहीं आई। घर के अंदर कोई चला आता है तो घर के चार लोग, पाँच लोग, दस लोग जो इतने सारे इकट्ठे हो रहे थे, कोई तो सलाम करता ना, लेकिन सलाम की आवाज़ें भी इतनी ज़्यादा नहीं आई। तो ऐसा लगा था सबके मुंह पे जो है एक टेप लगा दिया गया है और सब के सब ऐसी हैं। तो ये ऐसा कैसा Welcome कि आप वहाँ पे घर में जा रहे हो और वहाँ के लोग आपको ऐसे अजूबे की तरह देख रहे हैं और ये कर रहे हैं। तो एक तो ये चीज़ बड़ी ही अटपटी लगी। अब आ जाते हैं इनकी तैयारियों पे। तो मैडम ने एक लंबी लिस्ट सुना दी कि हमने ये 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 बनाया है। मतलब मैं यहाँ पर रिपीट करना नहीं चाहता, वो ऑलरेडी जिसने व्लॉग देखा होगा वो समझ गया होगा। बहुत सारी चीज़ें उन्होंने गिना दी कि मैंने ये भी बनाया, मैंने ये भी बनाया, ये भी बनाया। अच्छा, ये सारी चीज़ें बनाई, लेकिन उसके बाद में आपने जो उसको खाने के लिए दिया तो वो डिस्पोजेबल बर्तनों में, मतलब देखकर हैरानी होती है, मतलब कैसे लोग हैं, क्या इनकी थिंकिंग है। अरे आपके पास में एक स्पेशल गेस्ट आ रहा है, आपके पास में बोन चाइना की है, इन सब की बहुत सारी क्रॉकरी होगी, वो किस टाइम के लिए रख रखी है, वो कब निकल कर आएगी? तो वो सबसे पहले तो वो इनको डिस्पोजेबल क्रॉकरी में देना ही बहुत ही सस्ता और बहुत ही गंदा आइडिया लगा। और एक गेस्ट के सामने, मतलब कभी-कभी क्या है कि हम, हम लोग जो है अपने घर में भी कप वगैरह इन सब में चाय और ये सब चीज़ें पीते हैं, और एक गेस्ट के सामने आप जो है ना वो डिस्पोजेबल बर्तनों में वो उसको खिला रहे हो कि तो अब तैयारी करनी है। अच्छा, और वो कितना खाएगी, वो उसने बहुत थोड़ा सा ही खाया, और उसके बाद में ग्लास भी जो है ना, पेपर ग्लास जो था वही पेपर ग्लास था। तो कुल मिला के ये है कि मतलब इतनी, मतलब मैं कहूँगा इतनी बेइज्जती, इतनी बेइज्जती आपने अपने गेस्ट की कर दी कि आपके पास में क्रॉकरी का सेट नहीं निकला। अरे कुछ नहीं तो एक टेबल पे ही उसको ले लेते, बाकी लोग चाहे एक साथ कहीं और कर लेते उसी रूम के अंदर। Five B H K, five B H K का भी मजाक उड़ रहा है। तो वहाँ पे क्रॉकरी लग जाती है और वो उसको वहाँ पे बैठा दिया जाता, और वहाँ पे नीचे बैठा के ही आप करा रहे हो। चलो अफ्तारी नीचे बैठा के होती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो एल शेप में, मतलब आप रोज़ जो अफ्तारी करते हो और आज, आज अफ्तारी कर रहे हो, मुझे ये बता दे कोई भी कि उसमें चेंज क्या था। उसमें नथिंग चेंज था, ना लेआउट चेंज था, ना ही वो डिस्पोजेबल बर्तन चेंज थे, जो उसके अंदर डाला जाता है वो भी सब वही सब चीज़ें थी। वो पॉकेट तो पहले भी बन चुकी है ना, चिकन पॉकेट तो, तो इसमें ऐसा क्या चेंज था?
खाना जो बना था वो खाना तो आप सर्व कर नहीं रहे थे, तो आपने तो मतलब मेरे हिसाब से बहुत बड़ी बेइज्जती। जो मैडम और जनाब इतने ज़्यादा क्लासिकल बनते हैं वो उनके क्लास मतलब लगता है ख़त्म हो गई। आगे चलते हैं, बात करते हैं। वो असल में क्या है, वो लेडी जो है ना बहुत डाउन टू द अर्थ है। और क्यों है? क्योंकि वो इसी तरीके से आगे बढ़ी है। जब उसका जो बचपन था ना वो बहुत अच्छा बचपन नहीं था, उसने खुद ही बताया था, प्रोग्राम में भी बताया था, तो इसलिए वो वो अभी भी जो ज़मीन से जुड़ी हुई है। तो भैया इसकी के लिए तो उसको तारीफ़ करनी चाहिए। उसने आराम से बैठ के जो उसको खिलाया गया उसको खाया और उसने कोई ऐसी चीज़ नहीं दिखाई। अब यहाँ फिर देखने वाली बात है, फ़नी का इंट्रोडक्शन यहाँ पे भी नहीं कराया गया और डब्बा तो बस बैठी थी, लेकिन उसके बारे में भी बात नहीं की। डब्बा ने भी एक बार जबान नहीं खोली बिल्कुल भी वहाँ पर। वैसे इतना जल्दी जल्दी इतना तेज़ बोलने में माहिर है कि बस सबको पीछे छोड़ दे जब ट्रेन चलाती है तो। अब देखिए जब वो जा रही है तो वहाँ पर डाइनिंग टेबल दिखाई देती है। डाइनिंग टेबल पर क्रॉकरी भी दिखाई देती है जो बेसिकली बोन चाइना वगैरह की है, लेकिन सारी क्रॉकरी एकदम साफ़ दिखाई देती है। ये दिखाता है इस बात को कि शायद उसने डिनर भी यहाँ पर नहीं किया है। अब वो जो है एक ब्रेसलेट लेकर आई है बच्चे के लिए। देखो इसकी तरफ से देखो, वो एक गेस्ट की तरह आई है और वो पूरे प्यार के साथ में जो है ये सब चीज़ें कर रही है। और वो ब्रेसलेट जो लेकर आई वो उसने उसके हाथ पर बंधवा दिया वो ब्रेसलेट। लेकिन उसके बाद में मैडम और इनका क्या कहना है, एक छोटा सा छोटा सा ऐसा कहते हैं कभी कोई, हमेशा ये कहा जाता है वो एक गिफ्ट लेकर आई थी, बहुत ही अच्छा लगा हमें, उनका गिफ्ट बहुत अच्छा लगा और वो हमें बहुत अच्छी लगी, उनकी आदत बहुत अच्छी लगी, जिस तरह से उन्होंने हमें प्यार दिया, इस तरह की बातें की जाती हैं। अरे आप जो है मतलब क्या बात कर रहे हो, आप क्या मतलब क्या सोच रहे थे, ब्रेसलेट की बजाय वो इतनी लंबी चेन लेकर आती, तगड़ी लेकर आती, क्या लेकर आती, जिससे आप ये कहते हैं कि हाँ वो गिफ्ट लेकर आई है और बड़ा गिफ्ट लेकर आई है। चलते समय शायद उसको जो खाना जो है इन लोगों ने शायद पैक करके दिया है, ऐसा लग रहा था, क्योंकि एक पैकेट दिखाई दे रहा था। और वो चलते समय बाकी जितनी मौदा मंडली थी सबको जो रपटा दिया गया, रपटा दिया गया, समझ गए होंगे ना, वो वहीं वहीं की लैंग्वेज है, उनको वहाँ से हटा दिया गया, उनको वापस भेज दिया गया। और वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ अब जो है घर के ही, अपने ही घर के लोग रह गए थे। यानी कि पूरी तरीके से ना वो डिनर किया गया ना वो कुछ किया गया। और जाते समय जब वो मैडम से मिलती है तो साफ लग रहा है मैडम का उदासी चेहरा, ऐसे लग रहा है जैसे वो रो कर आई है। मतलब जो भी कमिटमेंट्स और जो भी चीज़ ये चाह रहे थे किसी तरीके से कि उनकी ये पूरी हो जाए, वो बिल्कुल पूरी नहीं हुई है। ये बिल्कुल साफ उसके जो चेहरे से लग रहा था और बिल्कुल ऐसे लग रहा था रोई रोई लग रही थी बिल्कुल। तो ये ये इंडिकेशन है कि जिस मकसद से इन्होंने इसको यहाँ बुलाया था तो शायद वो बातों बातों में सब डिस्कस भी किया होगा, हो सकता है इसके जो नया प्रोजेक्ट चल रहा है उसके बारे में भी बात कर रहे होगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। रियलिटी शो की सच्चाई यही है कि अच्छे से अच्छे विनर को बाद में भुला दिया जाता है। वहाँ पर जितने भी गेस्ट आते हैं या फिर जजेस होते हैं, वो जितने कमेंट्स करते हैं वो वहीं बंद कर दिए जाते हैं, उन्हीं किताबों में बंद कर दिए जाते हैं, बाकी उनका कोई फ़ायदा नहीं होता है। कोई ऐसे कोई फिल्म नहीं देता, कोई आपको चांस नहीं देता।
तो फ़राह मैडम के जाने के बाद में दोनों शुरू हो गए कि फ़राह मैडम जो है कितनी काइंड हैं और कितनी बड़ी हैं और उसके बाद में फलाना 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 फलाना, आप समझ गए होंगे। और कोकोनट अंदर से ऐसी और बाहर से ऐसी, तो वो सारी बातें उन्होंने वहाँ पर अपना पूरा रिगार्ड वहाँ पर जो कन्वे कर दिया। लेकिन लगता है कि फिर भी उसके बाद में इनकी वो दाल गली नहीं है। तो चलिए अब बात करते हैं व्लॉग के अगले भाग की। देखो सबसे पहले तो स्टार्टिंग में ही बड़ा चौंकने वाला जो मिलता है देखने को कि जनाब ने जो पहना हुआ है कुर्ता वो एग्जैक्टली उसी प्रिंट का है जिस प्रिंट की टी शर्ट जो है अदला बदली करी थी डब्बा ने और फनी ने। तो पहली बार तो देख के शौक लगता है कि भैया ये क्या हो रहा है, ये तो बड़े क्लासी लोग हैं कि अब क्या ये भी ये खेल करने वाले हैं, ये भी ये जादू दिखाने वाले हैं कि इनकी व्यूअरशिप थोड़ी और बढ़ जाए। बट ऐसा नहीं है, ये ऐसा नहीं करेंगे और ना ही ऐसा करते हैं। ये काम तो डब्बा का है, डब्बा जानबूझ के ये सब चीज़ें करती है। वो आज से ही नहीं, कब से ही उसके जो video हैं आँख मारने वाले और चुम्मी के और ये सब के बड़े अजीब अजीब और इस तरह के, वो सारे सारे बहुत पहले से ही फेमस हो चुके। कुछ भी कहना ना, इंसान क्या है वो बदलता नहीं है, तो इसलिए जो ना इंसान के ना बदलने की फितरत ये चलती ही रहती है। तो इसलिए वो जो अब भी अपने आप को हिजाबी दिखाती है, ये करती है वो करती है, लेकिन अपनी हरकतों से बाज नहीं आती और इस तरह की चीज़ें, वल्गर चीज़ें फैमिली व्लॉग में बार बार दिखाती रहती है। अब जनाब को देखिए, जनाब जो है ना उसको देखते हैं, निक्कू को देखते हैं, उसके सर पे जो एक चोट लगी हुई है और सीधे सीधे मतलब उसको ब्लेम कर देते हैं कि ज़्यादा पी होगी। यार ऐसे कभी किसी को करना चाहिए क्या? आप दूसरे की कंप्लीटली इंसल्ट कर देते हो, वो तुम्हारा मतलब फ्रेंड नहीं है जिससे आप हंसी मजाक ये सब चीज़ें कर रहे हो, तो ऐसा करना बहुत गलत है यार। एम्बेरस फील होता है। आपकी व्लॉग की शूटिंग चल रही है, कैमरा सामने है, कैमरा मुंह पे देते हो और बस बोल देते हो, आप कुछ भी बोल देते हो। अगर कुछ भी बोलने के सामने वो भी अगर कुछ भी बोल दे तो मैडम पूरी तरह से मैन चाइल्ड की मम्मी बन के उसको धमका रही हैं कि भाई अगर आपने जो है सब्जी वाला पानी नहीं पिया तो आपको खाना नहीं मिलेगा। और उसका रीज़न क्या बता रही हैं कि डिहाइड्रेट दिखाई दे रहे हो क्योंकि रमज़ान चल रहे हैं। कहीं से आपको लग रहा है कि डिहाइड्रेट दिखाई दे रहा है, ये कहीं से भी दिखाई नहीं दे रहा, फेस पे कहीं कोई ऐसी बात नहीं है। हम तो बार बार कह रहे हैं कि रमज़ान रखते हैं तो थोड़ा बहुत तो फेस पे फ़र्क आता है, बॉडी पे फ़र्क आता है, लेकिन यहाँ कुछ नहीं है ऐसा। सिर्फ ये बच्चे की पैम्परिंग चल रही है और कुछ नहीं है मैडम की तरफ से। अब डब्बा को देख के मैडम और जनाब दोनों को लगा है कि इसकी अगर इतने एक एक लाख से ऊपर जो है कमेंट आ रहे हैं तो वो भी अब इंस्टा पे जाकर अपना जो है गिव अवे करना चाहते हैं। भैया सबको अपनी रीच चाहिए, इनको भी अपनी रीच चाहिए। जो देखा जाए तो व्यूज़ और इन सब के मामले में देखा जाए तो डाउन ही डाउन चले जा रहे हैं। ये लोग जो है ना अभी तक अपने फोर मिलियन subscriber नहीं कर पा रहे, पूरे साल डेढ़ साल से ऐसे पड़े हुए हैं। तो अपनी रीच बढ़ाने के लिए है ना गिव अवे अब ये भी उस पर करेंगे दोनों, और मैडम भी उसमें शामिल होना चाह रही है खुराफात के साथ में।
अब डब्बा को मौधा जाना है तो अब उसकी शॉपिंग और ये सब जो शुरू होगी। और आउटफिट देखो उसका, अब ये वेस्टर्न आउटफिट नहीं है तो और क्या है ये। मैडम जो ना बहुत चालाक और बहुत सियानी है। अब आप अगर यहाँ ध्यान से देखो तो बच्चे के ज़रिए वो जो फ़नी के ऊपर हाथ फेरना चाहती हैं। हाथ फेरने के मतलब ये है कि फ़नी को अपने फेवर में करना चाहती है बच्चे के ज़रिए, कि बच्चे के पर नहीं नहीं ये इसके पास ज़रूर चला जाता है, इनकी आपस में बॉन्डिंग है और ये रोज़ घुमा कर ले आता है और ये घूम कर उसके साथ में आ जाता है। जबकि वो डब्बा उससे लेने की कोशिश कर रही है तो वो आ नहीं रहा, तो वो कह रही है हाथ तो छोड़ो इसका, मतलब वो अपने आप नहीं आ रहा तो वो ज़बरदस्ती लेगी इस तरह की। पर मैडम ने अपनी चाल जो है चलनी शुरू कर दी है, क्योंकि कुछ भी हो अगर डब्बा पे काबू पाना है या डब्बो डब्बा को अपने कंट्रोल में रखना है तो उसके लिए फ़नी एक जो है आसान रास्ता है। और फ़नी क्या क्या है, इलिटरेट है। इलिटरेट होने की वजह से उसका झुकाव है मैडम की तरफ को, मतलब वो मैडम को बड़ा क्लासी और ये सब मानता है। और वैसे भी ये वो बिल्कुल भी भाव देते नहीं है ना, तो एक हो जाता है ना कि भाई अगर भाव नहीं देते तो वो कोशिश करते हैं कि भाई चलो हम किसी तरह से इनके पास आ सकें। तो यहाँ पर हालांकि वो जो जनाब को तो बुरा भला कहता है बहुत, मतलब साला और ये सब वर्ड यूज़ करके सारी बातें करता है, लेकिन मैडम से उसकी अच्छी पटती है। और क्यों ना पटे, वो मैडम से अपने काम भी करा लेता है जो उसको चाहिए होता है। जैसे कि उसने आईफोन लेना था तब उसने बात करी, उसने गाड़ी का कुछ काम कराना था तब भी उसने यही बात करी, मैडम के साथ बात करी। तो इस तरीके से ये आपस में बात कर लेते हैं और यहाँ मैडम को एक रास्ता दिखाई दे रहा है कि किस तरह से वो कंट्रोल कर सकती है डब्बा को। तो जनाब ने ये भी रिवील कर दिया कि इस बार वो अपने गिव अवे में सबसे पहले क्या देने वाले हैं। वो उन्होंने एक फ़ोन देने का फैसला किया है। ये एक अच्छा फैसला है, मतलब एक फ़ोन है, अच्छा फ़ोन है। और दूसरी बात यह है कि यूज्ड फ़ोन नहीं है, डब्बा की तरह से छोटे दिल वाली बात नहीं है, मैं ये वाली चीज़ दे दूँगी, मैं वो वाली चीज़ दे दूँगी। चलिए एक अच्छा है, ये तो अच्छा फैसला है, तो इसलिए इसकी हम तारीफ़ करेंगे। तो इस तरीके से जनाब ने जो है अब अपना फैसला कर लिया, दोनों अब जो है गिव अवे करेंगे। तो ये था हमारा एक पॉडकास्ट है इनके व्लॉग के ऊपर। आपको कैसा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thank you, धन्यवाद, शुक्रिया।